चलिए तो सुलुआक करते हम पर्यावरण से और पर्यावरण में पहला हमारा टॉपिक होगा पस्षों से संबन्द और पस्षों के अंदर हमने सबसे पहला जो पसु लिया है वो है हमारा सुलॉट तो सबसे पहले हम Sloth के बारे में जानकारी देंगे कि Sloth एक दुनिया का ऐसा जानवर है जो सबसे आलसी जानवरों में आता है सबसे पहला परिंट हमारा है Sloth दुनिया में सबसे आलसी पहला परिंट हमारा के Sloth दुनिया में सबसे आलसी पहला परिंट हमारा है सेकेंड पॉइंट हमारा यह लगवक सबसे गंटों तक पेड़ पर लटका रहता है सेकेंड पॉइंट है क्लॉइंट जानवर पेड़ पर सत्रे घंटों तक उल्टा लटका रहता है यह अपनी गरदन को 270 डिगरी तक गुमा सकता है अपनी गरदन को यह अपनी गरदन को लगवकर है फॉर्थ पॉइंट है मारा फॉर्थ पॉइंट है इसकी जो ओसत लंबाई होती है वो लगवक 30 इंची तक होती है और इसका जो बजन होता है लगवक 4 किलोग्राम तक होता है इसकी ओसत लंबाई लगवग 23 इंची होती है और इसका बजन चार किलो ग्राम तक होता है शिक्स पॉंट हमारा इसकी औसप चाल इसका बजन होता है लगवग 4 किलो ग्राम तक होता है और इसकी जो ओसथ चाल होती है चलने का इसकी जो दूरी समय करने का जो चाल होती है लगवग 3 मीटर प्रत्य मिनट के साब से लगवग 3 मीटर की दूरी तेह कर सकता है जैसे अगर कोई मुसीबत आ जाती है किसी मुसीबत के कारण यह जो अपनी ओसत चाल है उसको बढ़ा सकता है तीन से साड़े तीन मीटर प्रत मिनट के साफ से यह चल सकता है सलोट जानवर एक भालू के तरह दिखता है मगर इसे हम भालू नहीं कह सकते है यह देखने में सिर्फ एक भालू की तरह दिखता है यह जानवर मद्य अमेरका और दच्छण अमेरका में पाया जाता है यह मद्य अमेरका और दच्छण अमेरका में पाया जाता है जो सलोट जानवर होता है सलोट को एक अच्छा तेराक के रूप में भी मानते है यह जो तेरने में बहुत अच्छी स्पीड होती है और जो इसका जो ओसत आयू होती है लगवग लगवग 40 वर्स तक होती है यह अपने पूरे जीवन में लगवग 7 से 8 पेड़ों पर रहना पसंद करता है और एक पेड़ पर लगवग 5 वर्स तक रहता है यह अपने पूरे जीवन में लगवग 7 से 8 पेड़ों पर निवास करता है और यह एक पेड़ पर लगवग 5 वर्स तक रहता है यह साथ से 8 पेड़ों पर रहता है पूरे जीवन में और एक पेड़ पर लगवग 5 वर्स तक रहता है तो यहां से इसकी कैल्पलेशर भी निकाल सकते हैं इसे सिर्फ समझने के लिए बता रहा हूँ पिर जैसे इसकी ओसत आयू होती है ओसत आयू चालिस वर्स होती है और एक पेड़ पर कितने वर्स रहता है एक पेड़ पर पाच वर्स रहता है और लगवग आठ पेड़ों पर अपना जीवन जैतीत करता है इसे हम यहां से भी निकाल सकते है चालिस वर्स होती है, तो सिर्फ यह कि याद करने के लिए है, ठीक है, और जो आगे की किलास में हम कई सारे पसुए हैं, जैसे चीता हो गया, बाग, हाती, जो आगे की किलास में हम बताएंगे,